बिसमिल्लाब रह्मान इवरहिम असलाम लेकम स्टूरेंट्स अमने चैटर नमबर वन स्टार्ट किया हुआ था जो एक के एक्विलिब्रियम के वारे में थो और मैंने आपको बताया था कि हमारे पास दो तरह के रेक्शन होते हैं एक होता है फोर्वर्ड और दूसरा होता है रिवर्स एक्शन, फोर्वर्ड जो अगे को लेके जाता है रिवर्स जो बैक लेके आता है और एक्विलिब्रियम तब आता है जब फोर्वर्ड और रिवर्स हापस में क्या हो जाते हैं इकवल हो जाते हैं ठीक है उसके बाद हमने इसकी दो टाइप्स पड़ी थी एक हमा दानिमी की क्विप्रियम की पर आज हमने पर आज जो लाओफ मैस सेक्शन पढ़ आज जो आज अगे आज पर पर आ ठार के जिन पर आज दो लर जो तोट बाद पर आज को आंप & 我 में पो भेजिक directly proportional होता है products के or universally proportional होता है reactants के यह मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है ठीक है clear हो गया आज हमने law of mass action पढ़ना है कि इस form में general reaction के form में A plus B reaction करके C plus D बना रहे हैं same वो ही case है लेकिन हमने start में इसके number of moles ले लेने हैं यह अगर यह बढ़ा है तो इसके start में number of moles लेने है तो वो smaller A ले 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 इसी तरह B के start में number of moles लेने है तो वो smaller B ले ले मैंने आपको बताया था किसी भी equation के start में अगर numbering आजे जैसे 1, 2, 3, 4 या कोई भी चीज आजे तो वो उसके क्या बन जाते है number of moles लेने हैं यह अगर C है तो यह इसके number of moles है यह D है तो इसके number of moles ले लेने है और आपने अब यह देखना है किस तरह number of moles होते हैं कि क्या बन जाते हैं coefficients बन जाते हैं सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारा जो rate है forward reaction का वो डिरेक्टि प्रोपोशनल है A के और B के मैंने आपको बताया था कि forward वो होता है जो किसी को आगे लेके जाए तो आगे लेके जाने के लिए एक A है और दूसरा B है इस A के जो number of moles हैं वो इसके coefficient बन गए हैं इस B के number of moles इसके coefficient बन गए हैं वो ही चीज proportional के sign को अटा के हमने क्या लगा दिया के F लगा दिया साथ A और B वैसे और उसके number of moles उपर कोफिशेंट के फॉम में उपर आगे इसे तरह rate of reverse direction proportional है किसके C और D के C और D उसके उपर आगे ठीक है proportional के sign को अटा के हमने के R लगाया के का मतलब constant और R का मतलब reverse यह नहीं reverse constant जो है reverse direction के लिए यह मैंने आपको पहले भी बताया होगा है equilibrium पे forward और reverse direction का rate equal आजाता है दोनों की value यहां पर put कर दी गई KF को इदर ही रहने दिया KR को यहां से उठा के इदर ले आए यह इदर ही रहेगा A और B यहां से उठा कर इदर आगे ठीक है KR जब divide होता है तो क्या बन जाता है KC की value जो है वो यह आगी CD उसके जो number of moles है उसके coefficients AB उसके number of moles of coefficients तो इसकी definition क्या होगी कि KC equilibrium constant channel reaction के लिए हम जरब दे रहे हैं यानि product का रहे हैं कि इसके products की concentration के और उनके number of moles जोंके क्या बन गे है coefficient बन गे है ठीक है reactants की concentration के concentration मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था concentration को जिससे जार किया जाते है brackets से ठीक है और साथ इसके number of moles बन गया केसी products उपर होते हैं reactants कहां आते हैं नीचे आते हैं यह देखने यह reaction के products हैं ठीक है नीचे रखने है NH3 कहां आजएगा उपर इसके number of moles अब 2 हैं तो यह उपर जे चले जाएगा coefficients के form clear N2 नीचे 3H2 यहां आजएगा और 3 जो होगा वो number of moles के form में coefficients बनके उपर चला जाएगा याद रखने हैं दोनों brackets को multiply करना है plus का sign नहीं लगाना clear हो गया अब एक और example ले लें 2H2 प्लास O2 reaction करके क्या बना रहा है 2H2 O, H2 O उपर आएगा 2 जो होगा वो उसके क्या बन जाएगा coefficients बन जेंगे इसी तरह 2H2 यहां पर आजएगा लेकिन जो हमारा 2 है वो number of moles है इसलिए वो कहां चला जाएगा उपर चला जाएगा और O2 साथ अलाएदा आजएगा इन दोनों को एक bracket में नहीं लिखना अलाएदा अलाएदा bracket में लिखना है plus नहीं लगाना क्योंकि यह nitrogen और oxygen reaction करके nitrogen monoxide बना रहे हैं अब हमारे पास पहला rate जो है वो forward reaction का है वो N2 और O2 है दूसरा reverse का है वो nitrogen monoxide के start में क्या लिखा हुआ है 2 तो 2 जो होगा वो उसके क्या बन जाएंगे ऊपर कोफिजेंट्स में चले जाएंगे कैसी की value लिख देनी है इसे तरह यह जो example है यहां तक आपने इसको करना है और मैं मुईत करती हूँ कि जो बचे मेरा lecture सुन दे हैं kindly वो at least 2 बार इसको लिखके मुझे चेक करवाएं त